Hello dear learners, welcome to literature with Neha. तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है और स्पेसिफिक ये video बनाने के लिए मुझे बहुत से स्टूडेंट्स ने कमेंट भी किए थे। तो इस video में हम बात करेंगे डॉल्स हाउस के टाइटल पर, यानी डॉल्स हाउस के टाइटल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो क्वेश्चंस एंड उनके आंसर्स को इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बने रहिए video के एंड तक। लेट्स
तो डॉल्स हाउस के टाइटल से रिलेटेड आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि why the title of the play is A Doll's House, give reasons for your answer. यानी इस प्ले का टाइटल A Doll's house ही क्यों रखा गया, अपने आंसर के लिए रीजंस दो। यह आपको पूछा जा सकता है signify the title of the play A Doll's House, कि डॉल्स हाउस के टाइटल को सिग्निफाई करो, मतलब इसके टाइटल का सिग्निफिकेंस बताओ। इसके अलावा आपको पूछा जा सकता है is A Doll's House a suitable title for this play, if yes then give reasons for your answer. यानी इस प्ले का टाइटल A Doll's house एक सुटेबल टाइटल है या नहीं, अगर है तो अपने आंसर के लिए रीजंस दो। ये सब एक ही क्वेश्चन है जिसको अलग-अलग तरीके से मैंने प्रेजेंट किया है, तो एग्जाम में भी आपको एक ही क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से पूछा जा सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, आंसर एक ही रहेगा। तो इसके आंसर का आपका फर्स्ट पॉइंट होना चाहिए मीनिंग ऑफ डॉल, मतलब प्ले के अकॉर्डिंग, Henrik Ibsen के अकॉर्डिंग डॉल का मीनिंग क्या है। तो इब्सन के अकॉर्डिंग यहाँ डॉल का मीनिंग है सांस लेने वाला एक रोबोट, मतलब ऐसी एक लेडी जिसकी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं है, ना ही खुद के कोई राइट्स, रूल्स, प्रिंसिपल्स, चॉइसेस हैं, जो किसी और के हिसाब से काम करे, किसी और के रूल्स एंड प्रिंसिपल्स को फॉलो करे। इन अदर वर्ड्स हम कह सकते हैं बिल्कुल एक डॉल की तरह किसी लेडी को सजा धजा कर घर में रखना, उसे इतना प्यार देना कि उसे कभी रियलाइज ही ना हो कि वो इंडिपेंडेंट नहीं है। ये डेफिनेशन देने के बाद आपको इस पॉइंट में आगे नोरा का रेफरेंस देना है कि इस प्ले में डॉल है नोरा, जिसके ऊपर टाइटल रखा गया है, जो अपने हिसाब से कभी कुछ नहीं कर सकती, वो केवल वही करती है जो उसके हस्बैंड हेल्मर चाहते हैं। उसे अपनी चॉइस की स्वीट्स तक खाने की परमिशन नहीं है, ना ही अपने चॉइस के कपड़े पहनने की परमिशन है। वो उतने ही पैसे खर्च करती है जितने हेल्मर उसे देता है, और उसका काम है केवल घर में रहना, बच्चों का ध्यान रखना और हेल्मर का ध्यान रखना। ये सब आपको फर्स्ट पॉइंट में बताना है। नेक्स्ट पॉइंट है Nora a doll wife and a doll child. अगर आपको अपना आंसर ज़्यादा बड़ा करना है तो आप इस पॉइंट को अलग-अलग भी एक्सप्लेन कर सकते हो।
नंबर टू पे Nora a doll wife, number three पे नोरा ए डॉल चाइल्ड। तो इस पॉइंट में आपको बताना है कि नोरा को हमेशा एक डॉल या एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट किया गया। शादी से पहले नोरा के फादर उसे अपने हिसाब से रखते थे, जब वो चाहते तभी नोरा घर से बाहर निकलती, जैसा वो चाहते वैसा ही नोरा करती थी। तो इस तरह से नोरा के फादर उसे एक डॉल चाइल्ड की तरह ट्रीट करते थे। और जब, और जब उसकी शादी हेलमर से हुई तो हेलमर ने उसे अपने हिसाब से रखना शुरू कर दिया। जैसा वो चाहता नोरा वैसे ही रहती। इवन नोरा स्वीट्स भी हेलमर की चॉइस की खाती और कपड़े भी हेलमर की चॉइस के ही पहनती। तो इस तरह से हेलमर अपनी वाइफ नोरा को डोल वाइफ की तरह ट्रीट करता था। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको यहाँ पर नोरा का वो स्टेटमेंट मेंशन करना है जो उसने प्ले के एंड में बोला था कि शादी से पहले मेरे फादर मुझे एक डोल चाइल्ड की तरह ट्रीट करते थे और शादी करके उन्होंने मुझे तुम्हें सौंप दिया और फिर तुम मुझे अपनी एक डोल वाइफ की तरह ट्रीट करने लगे। ये स्टेटमेंट अगर आप अपने आंसर में मेंशन करोगे तो आपका आंसर बहुत इंप्रेसिव लगेगा। इस स्टेटमेंट को हाईलाइट करने के लिए आप इन्वर्टेड कॉमास का यूज़ करें या अंडरलाइन करें ताकि आपका आंसर और भी ज़्यादा इंप्रेसिव लगे और आप अच्छा स्कोर कर सकें। लास्ट पॉइंट आता है कंक्लूजन। किसी भी आंसर के कंक्लूजन में आपको दो ही चीज़ें करनी होती हैं। पहली, आपने जो बड़ा सा आंसर लिखा है उसको समराइज करके आपको पाँच छः लाइन में यहाँ फिर से लिखना होता है, और दूसरा आपको अपना ओपिनियन देना होता है। तो अब तक मैंने आपको जो कुछ बताया है उसे समराइज करके तो आप लिख ही दोगे, और आप अपने ओपिनियन में लिख सकते हो कि पूरा प्ले पढ़ने के बाद हम कह सकते हैं कि ये टाइटल इस प्ले के लिए एक सूटेबल टाइटल है, क्योंकि पूरे प्ले के दौरान हमेशा हमने देखा है कि नोरा को एक डॉल की तरह ही ट्रीट किया गया है। शादी से पहले उसकी लाइफ उसके फादर के घर तक लिमिटेड रही और शादी के बाद उसकी लाइफ उसके हस्बैंड के घर तक लिमिटेड रही। Hence the title is a doll's house. तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। उम्मीद है इस वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिलेगी। पूरे प्ले के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अगर आपको प्रिपेयर करने हैं तो मैंने पूरे प्ले के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर भी एक वीडियो बनाया हुआ है, तो आप चाहें तो वहां से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, keep learning. Thank you so much.